विपक्ष आरोप लगाता रहता है कि बीजेपी राजनीति की ऐसी गंगा है जिसमें डुबकी लगाकर कोई भी बेदाग हो सकता है और जो नेता बीजेपी के खिलाफ मैदान में डटे रहते हैं तो उनके मामलों में तेजी से जांच होती है और अगर आरोप सही मिले तो इसका परिणाम भी भुगतना पड़ता है। और अब ऐसा ही कुछ महाराष्ट्र में होता नजर आ रहा है, जहां बीजेपी के साथ सरकार बनाने वाले Ajit Pawar के खिलाफ नौ मामले बंद करने की सिफारिश एंटी करप्शन ब्यूरो की ओर से की गई है, जिसे लेकर विपक्ष लाल हो रहा है। तो क्या है मामला, देखिए हमारी रिपोर्ट। Ajit Pawar ने जब BJP से हाथ मिलाया तभी से विपक्ष की ओर से आरोप लगाए जा रहे थे कि ईडी और ACB की जांच में फंसे Ajit Pawar ने केंद्र सरकार के दबाव में बीजेपी से हाथ मिलाया है। Ajit Pawar और बीजेपी भले ही इसका खंडन कर रहे हों, लेकिन आज जैसे ही ये खबर आई कि सिंचाई घोटाले से जुड़े नौ मामलों की जांच बंद कर दी गई है, विपक्ष ने बीजेपी पर जांच एजेंसियों के नाम पर राजनीति करने के आरोप फिर लगाना शुरू कर दिए। ACB की ओर से ये कहा जा रहा है कि जिन मामलों को बंद करने की सिफारिश की गई है उनमें किसी भी तरह की गड़बड़ी नहीं मिली है। ये मामले उस समय के हैं जब महाराष्ट्र में कांग्रेस और एनसीपी की गठबंधन सरकार थी। उन्नीस सौ निन्यानवे और दो हज़ार चौदह के बीच Ajit Pawar इस सरकार में अलग-अलग मौकों पर सिंचाई मंत्री थे। आर्थिक सर्वेक्षण में इस बात का खुलासा हुआ था कि एक दशक में सिंचाई की अलग-अलग परियोजनाओं पर सत्तर हजार करोड़ रुपए खर्च होने के बावजूद राज्य में सिंचाई क्षेत्र का विस्तार महज जीरो दशमलव एक प्रतिशत हुआ। परियोजनाओं के ठेके नियमों को ताक पर रखकर कुछ चुनिंदा लोगों को ही दिए गए। Ajit Pawar पर ऐसे आरोप थे कि उप मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने सिंचाई से जुड़े हर तरह के प्रोजेक्ट्स और उनके बढ़ते हुए बजट को मंजूरी दी। इसी के चलते वो शक के दायरे में आ गए थे। सिंचाई घोटाले के अलावा Ajit Pawar Maharashtra cooperative bank घोटाले में भी आरोपी हैं। सिंचाई घोटाले में ACB ने इस केस में कुछ सरकारी अधिकारियों पर कार्रवाई भी की थी और Ajit Pawar पर भी कानूनी कार्रवाई का खतरा मंडरा रहा था। और अब जैसे ही सिंचाई घोटाले के नौ केस बंद होने की खबर आई, विपक्ष ने हंगामा खड़ा कर दिया। कांग्रेस के प्रवक्ता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने ट्वीट करते हुए कहा, बीजेपी Ajit Pawar द्वारा महाराष्ट्र के प्रजातंत्र चीरहरण अध्याय की असलियत उजागर। एक नाजायज सरकार द्वारा एंटी करप्शन ब्यूरो को सब मुकदमे बंद करने का आदेश। खाएंगे और खिलाएंगे भी, क्योंकि ये ईमानदारी के लिए जीरो टॉलरेंस वाली सरकार है। मोदी है तो मुमकिन है। कांग्रेस कुछ भी कहे, लेकिन बीजेपी का अभी भी कहना है कि Ajit Pawar से गठबंधन होने से उनके खिलाफ चल रही जांच पर कोई असर नहीं पड़ेगा। DB live ki report.